Hello everyone, welcome back on my YouTube channel and today topic is WWF मतलब World Wildlife Fund, ठीक है, जिसे हम WWFN भी बोलते हैं, मतलब World Fund For Nature, ठीक है, World Fund For Nature. और इंडिया में जो इसका सब्स्टिट्यूट है या फिर इसके एक सब बॉडी है उसे बोला जाता है WWF INDIA, ठीक है। मतलब इंडियन एक जो ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन है WWF INDIA में जो इसका रिप्रेजेंटेटिव है उसे बोलते हैं WWF INDIA, ठीक है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है हम इसे स्टार्ट करते हैं। इसी के साथ please I request you all, please subscribe, like and share to my YouTube channel. तो गाइस स्टार्ट करते हैं। इसके बारे में सबसे जो इम्पोर्टेंट और अहम इन्फॉर्मेशन है वो ये है कि WWF को WWF India in reference of India कहा जाता है। मतलब कि WWF जो है World Wildlife Fund वो एक ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, और इंडिया में जो इसका रिप्रेजेंटेशन है वो किया जाता है World Wildlife Fund India के द्वारा। अब जो है WWF का नाम चेंज करके World Fund For Nature कर दिया गया कि ये नेचर के लिए फंड को रीकलेक्ट करना जैसा मतलब होता है, रेज करने वाला ऑर्गेनाइजेशन होता है, ठीक है। सबसे इम्पॉर्टेंट जो क्वेश्चन आता है वो इसके बारे में होता है कि इस ऑर्गेनाइजेशन का जो सिंबल है, जो एम्बलेम होता है, उस पर किस एनिमल का पिक्चर है, तो उस पर पिक्चर है गेंद पांडा का, ठीक है। उसके बाद जो आता है इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ है, तो इसका हेडक्वार्टर्स है आपका स्विट्ज़रलैंड में, मॉर्गीज एक जगह है वहाँ पे है। इसी तरीके से जो अपने इंडियन रेफरेंस में क्वेश्चन बनता है कि WWF INDIA का हेडक्वार्टर्स कहाँ है, तो WWF INDIA का हेडक्वार्टर्स है मुंबई, मतलब बॉम्बे, उस टाइम का बॉम्बे, आज का मुंबई। इससे पहले भी हमने डिस्कस किए थे दो ऑर्गेनाइजेशन जो इंडियन ओरिजिन के थे, इंडिया में काम करते हैं। एक का नाम था W T I, Wildlife Trust of India, जिसका हेडक्वार्टर भी मुंबई में था, और उस सॉरी उसका हेडक्वार्टर था आपका नोएडा में। और उसके बाद एक डिस्कस किया था B N H S, Bombay Natural History Society, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में था, लाइक WWF INDIA की तरह। तो WWF INDIA और बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, मुंबई में। और Wildlife Trust of India का हेडक्वार्टर है उत्तर प्रदेश के नोएडा में, ठीक है। और WWF जिसकी हम बात कर रहे हैं इसका हेडक्वार्टर है MORGES Switzerland में, ठीक है। उसी को हम आज डब्ल्यू WFN कहने लगे हैं, ठीक है। और इनके जो सिंबल है, जो इसके लोगों पे जो पिक्चर है जिस एनिमल की, उसे बोला जाता है गेंद पांडा, देख सकते हैं आप इसे दिस, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो थे वो यहाँ से आते हैं। अच्छा, इस ऑर्गेनाइजेशन का जो स्थापना है वो इस्टेब्लिशमेंट है किस ईयर में हुआ था, वो एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वो आपका हुआ था 1961 में, ठीक है। तो कुछ बुक में जो 1962 के कुछ मिड में हुआ था, लास्ट में अप्रैल तो इसे 1962 भी बुक में लिखा है, मगर जो करेक्ट डेट है वो 1961 है। ठीक है, अब देखते हैं WWF किस तरीके का ऑर्गेनाइजेशन है और क्या काम करता है। तो it is a non profit, ठीक है, टैक्स एग्जेम्प्टेड, मतलब अगर आप इसमें चैरिटी करेंगे तो आप उस पर टैक्स नहीं दिखाना पड़ेगा। ठीक है, charitable organisation, it is an international NGO। देखिए फाइनली वहीं पे बात आई, ये भी क्या अपने आप में एक इंटरनेशनल एनजीओ है। ठीक है, from 1961 that work in the field of wilderness preservation and reduction of human impact on the environment. ठीक है, इन्वायरमेंट के जो चेंजेज हो रहे हैं, क्लाइमेटिक चेंजेस, इनका जो ह्यूमन इम्पैक्ट है वो इन्वायरमेंट में कम किया जा सके, उसकी स्टडी करती है, उसे चेक करने का काम करती है। ठीक है, अभी भी एक इंपॉर्टेंट बात है कि जो WWF को WWF ही कहा जाता है इस ऑफिशियल नेम इन कनाडा में और यूएसए में, बट आज इसका जो रियल नाम है, जो दुनिया जानती है जिस नाम से, वो हो गया WFN। ठीक है, <laughs> Wildlife Fund For Nature. अब इसकी ओरिजिन कैसे करके हुई है देखते हैं। इन 1961 में a limited number of organisation थे दुनिया भर में, मगर वो अपना काम सही से नहीं करवा रहे थे in the field of conservation of wildlife and environment. ठीक है, सबसे मेन प्रॉब्लम क्या आ रही थी, फंड नहीं था उनके पास, पैसा नहीं था कि वो कैसे करके काम करें। काम करने की उनकी इच्छा तो बहुत थी उस ऑर्गेनाइजेशन के जो लोग थे, मगर फंड की प्रॉब्लम की वजह से वो सही से काम नहीं कर पा रहे थे। ठीक है, तो इसके लिए सबसे पहले एक मैनिफेस्टो होता ना, इलेक्शन में जैसे मैनिफेस्टो आता है, उसी तरीके से एक मॉर्गेज मैनिफेस्टो लाया गया और उसमें 16 जो ग्लोबल, मतलब उस टाइम के बहुत बड़े बड़े कंजर्वेशनिस्ट थे, इन्वायरमेंटलिस्ट, वो लोग आगे आए और उन्होंने उस टाइम के सबसे बड़े बायोलॉजिस्ट और कुछ नाम बहुत स्पेशल, जैसे अफ्रीका के सबसे वाइल्ड लाइफ एंथुसिस्ट थे सर जूलियन हक्सले और sir Peter Scott and director general of British Nature Conservancy जो थी, इन लोगों को इसमें जोड़ा और उसके बाद इन्होंने क्या किया, फंड रेज करना शुरू कर दिया। और फंड रेज करने के बाद WWF जो था वो एक इंटरनेशनल फंड रेजिंग ऑर्गेनाइजेशन की तरह सामने आया और इसने फिर वर्क करा इन एसोसिएशन विद दी उस टाइम के जो एग्जिस्टिंग कंजर्वेशन ग्रुप थे उनके साथ काम करना शुरू कर दिया। और जब पैसा इनके पास था तो substantial financial support to the conservation movement on world wide scale पे, मतलब पूरी दुनिया में इन्होंने अपने प्रोग्राम चलाया और कोई पैसे की प्रॉब्लम नहीं आई, क्योंकि WWF जो बना था वो केवल फंड रेजिंग ऑर्गेनाइजेशन था, वो डायरेक्टली प्रोजेक्ट में इंटरफेयर नहीं करता था, बट जो प्रोजेक्ट चल रहे थे उन्हें फंड करता था। ठीक है, अब जो लोग थे उस टाइम के, मतलब पूरी दुनिया जो थी वो WWF की, उसका जो नैरेटिव था पूरी दुनिया का WWF के लिए क्या हो गया, देखिए, people look to WWF and its leadership to bring imagination and perseverance to the important work of conservation and to build up bridges between the government, civil society and business in Devising the solution at the scale of challenges we face. लोग ये चाहते थे कि जो WWF है वो गवर्नमेंट के साथ, उस टाइम के जो बिजनेसमैन और सिविल सोसाइटी के साथ कोलैबोरेट करें और जो चैलेंजिंग इशूज़ हैं इन्वायरमेंट के, उन्हें जो हम पब्लिक के सोसाइटी हमारी फेस कर रही थी उन्हें बहुत ही ईजिली टैकल करें। तो इसलिए इस राइट एंगल पे इन्होंने क्या किया कि सेफ गार्ड करने के लिए WWF is committed to best practices in the governance, accountability and transparency. This commitment exist at all levels of organisations. इन्होंने वैसा करके दिखाया भी, ठीक है। अब हमें ऐसा लगता है कि WWF केवल वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन के फील्ड में काम करता है, तो यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन दूर हो। देखिए सिक्स मेजर जो गोल्स हैं WWF के वो ध्यान रखने हैं हमें। सिक्स मेजर गोल, उसमें आपका क्लाइमेट सबसे पहले आता है, ये बात सही है। उसके बाद फूड है, फॉरेस्ट है, ये कहीं ना कहीं हमें बायो पूरा बायोडाइवर्सिटी लगता है। उसके बाद forest water, sorry fresh water, oceans and wildlife, ठीक है। तो इस तरीके से ये सिक्स जो इसके मतलब प्रोजेक्ट हैं जिन पे काम करना चाहता है इन फील्ड में, climate, food, forest, fresh water, oceans and wildlife. देखिए फ्रेश वाटर हमें नहीं लगता था कि कहीं से जुड़ा हुआ है इससे, मगर फ्रेश वाटर भी इसका अपना एक बहुत बड़ा अहम इशू है जिस पे ये काम करना चाहता है कि पूरी दुनिया को फ्रेश वाटर प्रोवाइड किया जा सके। फूड के बारे में क्या कहता है कि double net food ability, freeze its footprint, ठीक है, जो इसके मतलब सीड्स हैं उन्हें अच्छे से स्टोर किया जाए। उसके बाद क्लाइमेट के बारे में क्या है, create a climate resilient and zero carbon world, की कहते हैं बिल्कुल पोल्यूशन नहीं होना चाहिए। एंड पावर्ड बाई पूरी तरीके से किस पे बेस्ड होना चाहिए वर्ल्ड हमारा, रिन्यूएबल एनर्जी पे। ये इसका मतलब एक सपना है, ड्रीम है। ओशियन के बारे में बात करें तो safeguard healthy ocean and marine livelihood, जो भी मतलब मैरीन लिवलीहुड है उसे बेहतर बनाया जा सके। वाइल्ड लाइफ के बारे में क्या करते हैं, protect the bird most important species जो है उन्हें ये प्रोटेक्ट करना चाहती है। फॉरेस्ट के बारे में क्या है, conserve the bird most important forest को कंजर्व करना इसका अपना एक गोल में आता है। अब कहता है how WWF कैसे करके काम करता है, देखिए to help the people and nature it works in hundred country. आज जो है ये हंड्रेड कंट्री में काम चल रहा है इसका। At every level we collaborate the people around the world to develop and deliver innovative solutions, ठीक है। ऐसा नहीं है जी कम्युनिटी और वहाँ के लोगों से एक कोलैबोरेट करते हैं किसी भी प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए, और इस तरीके से ये वहाँ की वाइल्ड लाइफ या जो भी प्रॉब्लम्स हैं जो अभी हमने सिक्स गोल बताया उनसे रिलेटेड उन्हें टैकल करती हैं। स्पेशली लोकल कम्युनिटी को बहुत इंपॉर्टेंट देती है to conserve the natural resources, ठीक है, जो कि डिपेंड होते हैं उन्हीं प्रोजेक्ट उन्हीं चीज़ों पे, and transform the market and policies toward the sustainability and protect the restore species and their habitat. मतलब इसने ये बात बोला कि कुछ ऐसे ऑर्गेनाइजेशन जो प्रोजेक्ट फेल हुए हैं इन पास्ट में, वो इसलिए फेल हुए थे कि वहाँ उन्होंने लोकल जो कम्युनिटीज़ थी उन्हें इन्वॉल्व नहीं करा था अपने प्रोजेक्ट में। उनके फेलियर का एक बहुत बड़ा रीज़न था कि not participation of the local, जो ट्राइबल एरियाज़ थे, जो ट्राइबल लोग थे जो फॉरेस्ट में या वाइल्ड लाइफ के नियर रह रहे थे, उन लोगों को इन्वॉल्व नहीं करा गया था, इसलिए वो प्रोजेक्ट फेल हो गया। जैसे बहुत एक सिग्निफिकेंट एग्जाम्पल इस फील्ड में हंगुल प्रोजेक्ट, ठीक है। हंगुल प्रोजेक्ट जो था स्पेशली कश्मीर की जो <clears throat> दाचीगाम नेशनल पार्क और उसके अराउंड जो एरिया हिमाचल प्रदेश का गमगुल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, वहाँ पे चलाया गया था। मगर वहाँ पे जो था मिलिटेंसी भी एक बड़ा रीज़न था, बट उसमें उन्होंने not participate of the local जो वहाँ के ट्राइबल्स थे उन्हें इन्वॉल्व नहीं करा था। तो प्रोजेक्ट कुछ टाइम तक सक्सेसफुल रहा, उसके बाद फेल हो गया। तो बट ये जो होता है WWF, इसके मोस्टली प्रोजेक्ट में लोकल कम्युनिटीज़ को बहुत ही इंपॉर्टेंस दिया जाता है, ठीक है। तो इसकी रियल एस्टेब्लिशमेंट देखिए उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ इकसठ की बात करता है। मॉर्गीज ग्लैंड, ये वाला ध्यान रखना है, ग्लैंड नहीं, ये MORGES Switzerland में इसका हेडक्वार्टर्स है, ठीक है। पब्लिकेशन भी अच्छा एक करता है, जैसे आपने बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी का सुना था कि journal of Bombay natural history society and Hornbill, दो जर्नल निकालती थी सोसाइटी। इसी तरीके से WWF जो है एक पत्रिका, एक मैगजीन निकालती है जिसका नाम ही क्या होता है, World Wildlife मैगजीन, ठीक है, जो साल में चार बार क्वार्टरली, मतलब एक साल में इसके चार इशूज आते हैं, इस तरीके से पब्लिश होती है और इसमें वही इशूज उठाए जाते हैं। इसका सिंबल क्या है, गेंद पांडा, जिसका जूलॉजी का नाम होता है एलरो पांडा मेलेनोल्यूका, ये ध्यान रखना है। वैसे गेंद पांडा का भी क्वेश्चन मल्टीपल टाइम्स पूछा गया वेरियस एग्जामिनेशंस में। अच्छा, ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर की बात करें तो एक ये मेंबरशिप ग्रुप है ऑफ नेशनल ऑर्गेनाइजेशन, इसमें बहुत सारे, जैसे WWF तो एक इंटरनेशनल है जिसका हेडक्वार्टर्स आपका स्विट्जरलैंड में है। इसके बाद उन्होंने अपने क्या है, हर कंट्री को जिन्होंने भी मेंबरशिप लिया है WWF में, उन्हें अपनी कंट्री में सेम वैसी ग्रुप ऑर्गेनाइज करना होता है, जैसे WWF India, WWF Sri Lanka, WWF Hong Kong, इस तरीके से। तो एक मेंबरशिप ऑर्गेनाइजेशन आप एक group of national organisation representing many countries, ये इसका ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर है। अच्छा, स्टार्टिंग में जो इसके फाउंडर ट्रस्टी थे वो एम गाय मोनफोर्ट थे, जिन्होंने सबसे इम्पोर्टेंट एक स्टेप लिया था इंडिया में to conserve the tiger, to preserve the tiger, ठीक है। आज जो इसका प्रेजेंट डायरेक्टर जनरल हैं डीजी, वो कार्टर रॉबर्ट्स हैं। और सब बॉडी जैसे इसकी हमने बताया ना कि W F India, W W Hong Kong, international gorilla conservation programme, ये ध्यान रखना है आपको। WWF की जो organisation internal international gorilla conservation programme भी एक टाइप का सब बॉडी है किसका, WWF का। इसके बाद जो इसके फर्स्ट प्रेसिडेंट थे, ये तो इसके डायरेक्टर जनरल थे रॉबर्ट कार्टर रॉबर्ट्स, और जो फर्स्ट प्रेसिडेंट थे वो थे F R H Prince Bernard, ठीक है, इस सोसाइटी के। इसके बाद हम बात करते हैं जो इन्होंने सबसे इम्पोर्टेंट काम किए अभी तक इस सोसाइटी ने, वो था एक तो फंड रेजिंग ऑर्गेनाइजेशन में इसका मतलब उदय हुआ था या फॉर्मेशन हुआ था, मगर जो इन्हें एक काम किया था जो एक अरेबियन ऑरेक्स, मतलब एक टाइम का एनिमल होता है, इसे इन्होंने सबसे पहले प्रिजर्व किया था, वहाँ के इंडिविजुअल स्पीसीज को प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया था। Too much important role in care and nature, बाद में ही कन्वर्ट हो गया पूरा केयर एंड नेचर टाइप के ऑर्गेनाइजेशन में। कहने का मतलब है मेजर माइलस्टोन ये है कि ये शुरू में जब इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था, जब इसका फॉर्मेशन हुआ था, तो जस्ट ए फंड रेजिंग ऑर्गेनाइजेशन था। बाद में आज इसका जो काम है उसने वो काम को डायरेक्टली करना शुरू कर दिया है। मतलब इसने पहला काम केयर एंड नेचर, जैसे पूरा एक टाइप का आईयूसीएन टाइप का ऑर्गेनाइजेशन बन गया, खुद अपने प्रोजेक्ट इंप्लीमेंट करता है। और इसमें पहला एग्जाम्पल था इनने अरेबियन ऑरेक्स, एक टाइप का जो एनिमल्स होता है जॉर्डन और लेबनान वगैरह में पाया जाता है, ओमान वगैरह, उस एनिमल को इनने प्रोटेक्ट कर दिया और दोबारा उसकी नंबर को बढ़ाने में मदद किया। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, इनने पहला जो प्रोजेक्ट किया था। इन बिगनिंग It was a fire brigade, मतलब बहुत जो एक्टिव, मतलब बहुत फास्ट जो रैपिड एक्शन करने वाले होते हैं उस तरीके का ऑपरेशन को अंजाम करता था। But meeting the immediate needs these could be enough to land protection as Cotodona in Spain में लैंड प्रोटेक्शन होता नहीं, जो फॉरेस्ट एरिया के जो लैंड वगैरह होते हैं लोकल कम्युनिटी या बाकी के जो और जो <clears throat> इंडिया में होता है बाहुबली टाइप के लोग कब्जा कर लेते हैं, उस उन्हें लैंड को छुटाया था। उसके बाद इन्हें practical intervention defence of direct threatened species like Arabian forest oryx which has now be successfully introduced in Oman and Jordan. ठीक है, इसने देखो तीन काम किए। शुरू में फायर ब्रिगेड टाइप का जो इमीडिएट नीड प्रोवाइड करता था उस तरीके का ऑर्गेनाइजेशन था। बाद में इन्होंने जो अपना पहला काम किया लैंड प्रोटेक्शन का, और इसका एग्जाम्पल इन्होंने स्पेन में दिया। उसके बाद इन्होंने अरेबियन ओरेक्स टाइप के एक एनिमल को इन्होंने प्रोटेक्ट किया और सक्सेसफुली उसे दोबारा से रीइंट्रोड्यूस कर दिया ओमान एंड जॉर्डन में। ठीक है, पहले ये क्या था, फंड रेजिंग ऑर्गेनाइजेशन था। ठीक है, फिर फायर ब्रिगेड की तरह काम करता था। बाद में इन्होंने अपने जो प्रोजेक्ट थे उन्हें डायरेक्टली हैंडल करना शुरू कर दिया। ठीक है, अब गेंद पांडा की बात कर लेते हैं कि भाई इसका सिंबल गेंद पांडा ही क्यों रखा गया, कोई दूसरे एनिमल क्यों नहीं रखे गए। तो गेंद पांडा जो होता है has proved symbol for W W and it was achieved over 25 years effort to ensure giant panda survival, क्योंकि ये उस टाइम का जब ये ऑर्गेनाइजेशन बना था सबसे अहम सबसे इम्पॉर्टेंट ये इशू था कि गेंद पांडा की जो पॉपुलेशन थी वो कंटिन्यूसली डिक्रीज होती चली जा रही थी। तो इन्होंने सबसे मेन इसका ध्यान उठाने के लिए कि गेंद पांडा को प्रोडक्शन प्रोवाइड किया जाए, तो इन्होंने अपनी सोसाइटी का सिंबल आप एम्बलेम पे उसी का पिक्चर शो करना शुरू कर दिया था, जिससे उसे प्रोडक्शन प्रोवाइड किया जा सकते, इमीडिएट प्रोडक्शन। ठीक है, और इंडिया में सबसे पहला जो इन्होंने काम किया था, जो प्रोजेक्ट टाइगर का जो आया था फंडिंग, वो इसी ऑर्गेनाइजेशन ने प्रोवाइड किया था, लगभग वन मिलियन यूएस डॉलर। वो इतना था कि इंडिया में टाइगर प्रोजेक्ट पूरा करने के बाद जो हमारी सराउंडिंग इंडियन सब कॉन्टिनेंट में कंट्री आती है, जैसे बांग्लादेश, श्रीलंका, भूटान और बर्मा जैसी कंट्री में भी प्रोजेक्ट टाइगर चलाए गए थे और वहाँ पे टाइगर को सेव किया गया था, मतलब उस पैसे से। ठीक है, तो अच्छा आईयूसीएन का और WWF का आपस में क्या रिलेशन है वो देखते हैं। देखिए आईयूसीएन जो है वो अपने आप में, देखिए आईयूसीएन तो बहुत बड़ी बॉडी है, वो साइंटिफिक एडवाइज़र है WWF का, या इससे दूसरी एक बॉडी होती है environment, United Nation environmental programme जिसे बोलते हैं, उसका भी मतलब एक साइंटिफिक ऑर्गेनाइजेशन होता है, including W bird conservation strategy was published. अच्छा, इसके बाद क्या होता है कि ये जो सब ऑर्गेनाइजेशन मिलकर अपना एक स्ट्रेटजी बनाते हैं, जिसे बोलते हैं W C S, world conservation strategy. ये तीनों लोग इसमें जब I U C N, W W F और यू एन ई पी, इनके कोलैबोरेटिव एफर्ट से एक पूरी दुनिया को सेव करने की स्ट्रेटजी है, जिसे हम बोलते हैं वर्ल्ड कंजर्वेशन स्ट्रेटजी। ठीक है, अब it is action plan to save the world, पूरी दुनिया को, its people and poly species. ध्यान रखना है ये It action plan to save bird, people and its species. It may be mentioned that scope and activities of WWF are not restricted to animal only. ये भी इंपॉर्टेंट है, लोगों को ये लगता है WWF केवल एनिमल की बात करता है क्योंकि रेड पांडा का पिक्चर लगा हुआ है, ऐसा नहीं है। इनका अपना प्लांट को भी प्रिजर्व करने का एक पूरा सिस्टम है। Plants are an integral part of WCS। जो इन्होंने बर्ड कंजर्वेशन स्ट्रेटजी बनाई है उसमें प्लांट भी इंटीग्रल पार्ट है। As such along with the WCU has taken plant conservation campaign चलाता है ये, ठीक है, which includes, देखिए जिसमें क्या क्या होता है, spreading the message, building the capacity to conserve, conserve plant genetic resources और conserving wild plant for economic values, conserve botanical gardens, promoting plant conservation and selected countries में ये प्रोग्राम करते हैं। मगर एनिमल में फोकस ज़्यादा है, बट ऐसा नहीं कि प्लांट में बिल्कुल काम नहीं करता। प्लांट की कंजर्वेशन और बायोडाइवर्सिटी को मेंटेन करने में इसका वो अहम रोल है, ठीक है। जैसे एनिमल भी काम करता है उसी तरीके से प्लांट भी काम करता है। अच्छा, कुछ इसने रिसेंट जो काम किए हैं अभी और आगे काम कर रहा है वो बताना है, जैसे कि उसमें development of special curricula and courses on conservation. अब जो बच्चों को स्कूल में पढ़ाया जाने वाला जो सिस्टम होता है, जो करिकुलम होता है, उसमें एनवायरनमेंट के बारे में, प्लांट और एनिमल के कंजर्वेशन के बारे में क्या लिखा है, इसने उस पर भी काम करना शुरू कर दिया। अब जो एक अपने स्पेशल करिकुला का मतलब इसने डेवलपमेंट किया है जो स्पेशल बेनिफिट प्रोवाइड करेगा और अपनी तरीके के कुछ conference, symposia and event organise करता है, ठीक है, with the help of industrial groups और to create the awareness about the conservation of the biodiversity. जो इसके डीजी थे स्टार्टिंग के, जिनका नाम था चार्ल्स डी हेल्स, उन्होंने अपनी अपनी 25 एनिवर्सरी पे कहा था कि our aim is to mobilise many new constituencies in support of conservation for the food of nature and mankind. ये उनका स्टेटमेंट था। अच्छा, अब इसका नाम जो है वो चेंज करके क्या हो गया, World Fund For Nature. देखिए WWF, इसके बारे में देखें क्या हिस्ट्री कैसे हुआ था। After silver jubilee celebration at monastic city Assisi, इन्होंने अपना जो था सिल्वर जुबली मनाया था, 25 साल का मनाए थे, उन्नीस छियासी में 25 साल से हो गए थे। और इन्होंने आस्ट जो इटली का एक शहर है बहुत ही फेमस, जो मोनास्टिक टाउन है वहाँ का, वहाँ पे अपना सिल्वर जुबली मनाया था 86 में, और कहा कि WWF का नाम हम कर दे रहे हैं World Fund For Nature. ये ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि W W F, W W, sorry, WFN कब बना, उसका कन्वर्जन कब हुआ, नाम का रीनेम्ड कब हुआ, तो ये आपका हुआ था 1986 at the time of its silver jubilee celebration in the Italy, ठीक है। उसके बाद आप इनकी जो थोड़ा सा ग्रिप और बढ़ी, आज इनका जो वर्क है लगभग 130 कंट्रीज में चल रहा है, ठीक है। जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट जैसे हमारे इंडिया की बात करें तो project tiger is best illustration of its approach. अब इसके जो <clears throat> founder थे मिस्टर गाय माउंटफोर्ट, और जो ट्रस्टी भी थे उन्होंने एक project campaign to save the endangered tiger in 1972, a wildlife census had revealed that कि tiger population had reduced to only 1827, मतलब 1827 फ्रॉम एन एस्टिमेटेड जो 40,000 थे 1900 में, वो अब कितने रह गए हैं 1972 में, ओनली 2000 मान सकते हैं ऑलमोस्ट, ठीक है। तो उन्होंने इंडिया में इस तरीके से 1972 में एक प्रोजेक्ट के लिए फंडिंग किया, मगर इसका सही डेट आता है जब प्रोजेक्ट आएगा वो 1973 डेट है, ये कब लॉन्च हुआ। इन्होंने मतलब अपना एटीन नाइनटीन सेवेंटी टू में अपना वो करा था कि हम फंड करेंगे इंडिया में टू कंजर्व द टाइगर। देखो बहुत सारा उन्होंने पैसा दिया था। अब इसके साथ जो कुछ काम करने वाले ऑर्गेनाइजेशन जैसे आपका World Bank, World Resource Institutes and Conservation International, ये ध्यान रखना है क्योंकि ये इसके सब डिविजन्स हैं, सब ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो इसके साथ मिलकर काम करते हैं। वर्ल्ड बैंक भी इसे फंड करता है। अब हम अपने इंडिया में आ जाते हैं कि हमारे इंडिया में इसकी टाइप का जो बॉडी है जो इसे सपोर्ट करता है वो क्या है, ये सेम वही बॉडी World Wildlife Fund, ठीक है, World Wildlife Fund India, मगर इसके अगला क्योंकि इंडिया का है ये, ठीक है। तो इसका एस्टेब्लिशमेंट देखिए वहाँ पे कितना हुआ था, 61 में, 1961। उसके कितने साल के बाद, 8 साल के बाद 1969 में इंडिया ने उसका एक प्रतिरूप अपने इंडिया में इनिशिएट किया और हेडक्वार्टर कहाँ पे रखा उसका, मुंबई में। सेम वैसी चैरिटेबल ट्रस्ट है। और ऑब्जेक्टिव क्या था उसका, safeguarding and restoring the country का नेचुरल एनवायरनमेंट, ठीक है। एम क्या, कंजर्वेशन, एजुकेशन एंड रिसर्च पे उसके एम थे। एक्टिविटीज़ की बात, बात कर लेते हैं तो कुछ एक्टिविटी, अहम एक्टिविटी क्या है, फाइनेंसिंग दी स्पेसिफिक कंजर्वेशन जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं इंडिया में उन्हें फाइनेंस करना है। अच्छा, promoting conservation, education among the youth, creating public awareness, ठीक है, creating public awareness and eliciting the mass support for conservation and focusing the government attention on special conservation issues and urgency of conservation. Government का ध्यान उस तरफ ले जाना भी इनका काम था कि कौन सी चीज़ों पर प्रोजेक्ट चलाने चाहिए, उन्हें कंजर्व करना चाहिए। यूथ के बीच में एजुकेशन, एनवायरमेंटल एजुकेशन जैसे होना चाहिए, बायोडाइवर्सिटी के बारे में अवेयरनेस क्रिएट करना, ये इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क थे WWF INDIA के, ठीक है। और फंड भी सपोर्ट करना। अच्छा, कुछ इंपॉर्टेंट जो WWF INDIA के मतलब प्रोजेक्ट उन्होंने चलाए थे पास्ट में, जिनके बारे में हम बात करें, देखिए वो था अंडमान पिग स्टडी, बहुत इंपॉर्टेंट है, crane conservation project, crocodile breeding project, ecological survey of Western Ghat, sloth bear project. Sloth bear एक एनिमल होता है, क्रोकोडाइल प्रोजेक्ट हम बात कर चुके हैं क्रेन के बारे में जो इंडिया उत्तर प्रदेश में होती है, साइरस क्रेन, ठीक है। अंडमान पिग स्टडी, इसके कुछ इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट हैं, और सी टर्टल पे भी इन्होंने उसके स्टेटस पे काम किया है। अब देखते हैं फिर से हम अपने प्रोजेक्ट टॉपिक पे आ जाते हैं, WWF इंटरनेशनल की बात करते हैं, क्योंकि हमने उसे इंडिया का बता दिया जितना काम करना था इंडिया पे, इंडिया का हमने बता दिया कि मुंबई में 1969 में उसकी स्थापना हुई थी। अब during the historic 25 anniversary है of the WWF International, WWF India through its environmental service group has prepared a comprehensive package for the Department of Environment and Wildlife. उसका टाइटल क्या रखा था कि एक multimedia campaign for the conservation action in India. मतलब WWF INDIA ने WWF इंटरनेशनल की सिल्वर जुबली पे एक कैंपेन लॉन्च किया जिसका टाइटल था a multimedia campaign for the conservation action in India. ठीक है। अच्छा, अब इंपॉर्टेंट बात आती है कि जो अभी तक जिन एनिमल पे WWF INDIA ने इंडिया ने WWF इंटरनेशनल जो काम किया वो एनिमल कौन से हैं, उनको देखिए। सबसे इंपॉर्टेंट गेंद पांडा जो कि इसका सिंबल भी है, और सबसे अहम यहाँ बात आती है इन्होंने इसके बारे में बहुत कुछ काम किया और ये इंपॉर्टेंट है कि इसे अपग्रेड कर लिया, फ्रॉम इंडेंजर्ड में चला गया था एक टाइम ये था, आज एक जो है वल्नरेबल में है। ये इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ आते हैं। तीन एनिमल का मैंने नाम आपको बता रखा है। अभी इसके बाद मैं एक एमसीक्यू का लिस्ट अपलोड करूँगा, उसमें तीन एनिमल ऐसे हैं जिनका अपग्रेडेशन हुआ है, दो का अपग्रेडेशन हुआ है और एक का डिग्रेडेशन हुआ है। मतलब यहाँ पे देखिए ये पहले किस कैटेगरी में था, इंडेंजर्ड में था, इनके प्रयास से ये वल्नरेबल में हो गया। वल्नरेबल का मतलब वो ये कम खतरे में है और इंडेंजर्ड का मतलब ये बहुत खतरे में है। तो यहाँ पे with the effort of WWF जो गेंद पांडा था आज वो वल्नरेबल है। पहले ये क्या था, इंडेंजर्ड था, मतलब बहुत खतरा था, अब इस पर कम खतरा हो गया, ठीक है, कम स्ट्रेस है। इसी तरीके से टाइगर पे स्टडी करते हैं, टाइगर भी इनका अहम पॉइंट है जिसका स्टेटस क्या होता है, इंडेंजर्ड है। एलिफेंट, एलिफेंट देखिए दो तरीके का होता है, एशियन भी होता है और अफ्रीकन होता है। तो अफ्रीकन वाला तो कम खतरे में, एशियन वाला ज़्यादा खतरे में है, मतलब ज़्यादा खतरे का मतलब इंडेंजर्ड है और अफ्रीकन वाला वल्नरेबल है। इस तरीके से गोरिल्ला, गोरिल्ला के पास भी दो तरीके का स्टेटस है, नहीं गोरिल्ला अपग्रेड हुआ है, गोरिल्ला पे काम किया था WWF ने और इसका स्टेटस क्रिटिकल इंडेंजर्ड से कहाँ पे आ गया, देखिए इंडेंजर्ड, मतलब क्रिटिकल इंडेंजर्ड जो है वो बहुत खतरनाक है, उसे इंडेंजर्ड मिला है ये। और <clears throat> जो गेंद पांडा था वो इंडेंजर्ड था, उसे ये वल्नरेबल मिला है, मतलब दोनों अपग्रेड हुए। इसके बाद हम और कुछ एनिमल हैं, सी टर्टल का स्टेटस देखिए क्या है, इस पर काम करते हैं, ये इंडेंजर्ड है, राइनो भी इंडेंजर्ड है और वेल्स भी इंडेंजर्ड है। ये, ये कुछ इंपॉर्टेंट एनिमल्स हैं जिस पर WWF ने काम किया है। पोलर बियर्स जो है उस पर भी काम किया, पोलर बियर्स वल्नरेबल है, अभी मतलब बहुत ज़्यादा इस पर प्रॉब्लम नहीं है। अब गेंद पांडा चूँकि इसका सिंबल है, इसके बारे में बहुत ज़्यादा इस गेंद पांडा का नाम जाना जाता है WWF, तो इसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन और डिटेल में ले ली जाए। गेंद पांडा का इन्होंने क्यों स्टार्टिंग में अपना सिंबल बनाया था, देखिए सबसे मेन है इसकी पॉपुलेशन ही कम थी, दूसरा लॉन्ग गेस्टेशन टाइम, मतलब बहुत टाइम, मतलब होता नहीं पाँच साल में एक बार रिप्रोडक्शन बच्चा प्रोवाइड करता है, मतलब बच्चे देता है। उसके बाद इसकी जो रिप्रोडक्टिव रेट है वो बहुत मतलब कम है। और इसकी एक फीडिंग का मतलब केवल ये बम्बू खाता है, जो बाँस नहीं होता है, जो फैमिली ग्रेमनी की जो ग्रास, बाँस को भी ग्रास बोलते हैं, ध्यान रखना है, बाँस भी ग्रास, क्योंकि ये फैमिली ग्रेमनी या पोएसी को बिलोंग करता है बॉटनी में, तो उसमें जितने मेंबर्स आते हैं उन्हें हम ग्रासेस कहते हैं। तो बम्बू का प्लांट हमें लगता तो है, मगर बम्बू भी जो टेक्सोनॉमी के लिए देखा जाए तो वो ग्रास होती है। तो ये ध्यान रखना है कि केवल बम्बू को खाता था, ठीक है, बाँस का प्लांट। ये भी इंपॉर्टेंट कि हम केवल एक सिंगल टाइप की डाइट लेंगे तो हमारे ऊपर कहीं ना कहीं फूड मटेरियल का स्ट्रेस रहेगा, वो भी अगर फूड मटेरियल ख़त्म हो जाए तो हमें लाइफ सपोर्टिंग प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाएंगी हमारे लिए, ठीक है। तो ध्यान रखना, पॉपुलेशन कम थी, लॉन्ग जनरेशन टाइम था, लोअर रिप्रोडक्टिव टाइम था और केवल एक ही पार्टिकुलर फूड पे अपना फीड करता था। तो ये सब प्रॉब्लम थी इसके लिए कि कैसे करके सर्वाइव कर पाएगा, इसीलिए ये काफ़ी चैलेंजिंग था उस टाइम और इन्होंने अपना सिंबल बना लिया। तो जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं इसके लिए इन्होंने करा और इसे आज इन्होंने अपना अपग्रेड करा लिया, मतलब इंडेंजर्ड कैटेगरी में है, कहाँ से, क्रिटिकल इंडेंजर्ड से, <clears throat> सॉरी ये वल्नरेबल में है, कहाँ से, इंडेंजर्ड से। अब यहाँ पे क्वेश्चन एक फिर से एक बार रिवाइज करते हैं कि गेंद पांडा ही सिंबल क्यों यूज़ करा था। तो गेंद पांडा का एक तो ये था कि बहुत स्ट्रेस में था, दूसरा उस टाइम जब ये ऑर्गेनाइजेशन स्टेब्लिश हो रहा था तो जो लंदन का जू था वहाँ पे गेंद पांडा था, ठीक है, जिस पे सिंपल ब्लैक और वाइट जो मतलब इसकी जो पट्टियाँ पड़ी होती हैं उन्हें इंस्पायर किया था जो इसके डायरेक्टर जनरल थे, और उन्होंने इसे एज ए आइकन अपना यूज कर लिया, शुरू से ही ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन का सिंबल बना लिया था। और उसके लिए आज WWF जो बहुत कुछ काम कर रहा है उनके हैबिटेट प्रोटेक्शन के लिए, जो ह्यूमन डेवलपमेंट एंड एनक्रोचमेंट की वजह से थ्रेट है और मोस्ट सीरियस थ्रेट है ये वाला कि उसके हैबिटेट का लॉस हो रहा है, उसके रहने की जगह ख़त्म हो रही है। और सबसे इंपॉर्टेंट है जो रेड पांडा जो पाया जाता है आपका गेंद पांडा और रेड पांडा भी होता है, मगर हमारा जो सिंबल है WWF का वो गेंद पांडा है, रेड पांडा नहीं है, ध्यान रखना है आपको। और ये पाया जाता है आपका चाइना में। तो WWF China और एक ऑर्गेनाइजेशन है डिज्नी कल्चर, डिज्नी नेचर, इन दोनों मिलके ये काम कर रहे हैं। और इन्होंने काफ़ी हद तक जो वहाँ के जो पांडा के जो रास्ते थे जहाँ पर वो रहता था, उसके जो कॉरिडोर थे, उन्हें पूरे चाइना में मर्ज कर दिया, मतलब जोड़ दिया, जिससे कि इनके मतलब हैबिटेट का जो लॉस ना हो और हैबिटेट इनके बाद बहुत कुछ हो जाए मूव करने के लिए। एज ए रिजल्ट उसके निकल के आया कि पांडा का जो था स्टेटस अपग्रेड हो गया, मतलब उसकी नंबर कहीं ना कहीं बढ़ गई, जो खत्म हो रहा था उसके नंबर फिर से बढ़ने लगी। आज वो इंडेंजर्ड कैटेगरी से वल्नरेबल कैटेगरी में आ गया रेड लिस्ट की, ठीक है। तो ये चाइना में पाया जाता है। उसके बाद इसकी पॉपुलेशन आज के टाइम में कितनी है, लगभग 2000 करीब पॉपुलेशन है। और स्पेशली जो पांडा होता है, गेंद पांडा कहाँ रहता है, temperate broad leaf and mix forest of China में रहता है। स्पेशली टेम्परेट फॉरेस्ट आप ध्यान रखें, एक सिंगल सा टर्म। और डिपेंड बम्बू पर, खाने के लिए केवल बम्बू का यूज करता है ये, ठीक है, बांस का। और ज़्यादा बड़ा नहीं होता है, ओनली 4 फीट तक इसका एडल्ट मूव करता है। और चाइना में इसकी बहुत इंपॉर्टेंट है, नेशनल ट्रेजर इन चाइना में कहा जाता है। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट बात रह जाती है कि wild life crime technology project है, एक इसी का प्रोजेक्ट है WWF का, तो उसे कौन सा ऑर्गेनाइजेशन फंड करता है, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया। तो इसे देखिए हम आजकल बात करते हैं गूगल, ठीक है, तो ये जो wildlife crime technology project है इसे फंड करता है गूगल ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, मतलब जैसे हम बोलते हैं गूगल आप अपना, तो ये प्रोवाइड क्या करता है, ये प्रोवाइड WWF को एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है टू इनोवेट, मतलब research and test a number of innovative technologies, many of which have potential to change the cause of global fight against the conservation. मतलब technological measures to conserve the biodiversity, उन्हें ये प्रोवाइड करता है। इस तरीके का ऑर्गेनाइजेशन है कि ये टेक्नोलॉजिकली मतलब कंजर्वेशन प्रोवाइड करता है और ये फंड किया है आपको गूगल ऑर्गेनाइजेशन ने, ठीक है। इस तो आई थिंक आपको पूरा ये कॉन्सेप्ट जो है WWF and WWF India and F N N का जो कन्फ्यूजन था about the symbol of the WWF, green panda के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन कि ग्रीन पांडा को क्यों सिंबल बनाया था इन लोगों ने। तो I request to you please subscribe, like and share my YouTube channel. So I really thankful to you. Thank you very much guys.